तो फ्रेंड्स मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए। तो आज का ब्लॉग स्टार्ट करते हैं। Welcome back to my channel.
Hello everyone, कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे और मैं भी ठीक हूँ। तो चलिए आज जो ब्लॉग है ये करवा चौथ का है, तो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी आज के करवा चौथ को मैंने कैसे क्या किया। तो ये सुबह सुबह का जो वीडियो है, नहा धोकर किचन में आ गई थी क्योंकि बच्चों के लिए और इन लोगों के लिए कुछ ना कुछ तो बनाना ही था। व्रत मेरा था, इन लोगों का थोड़ा ही था, तो मैं पोहा बना रही हूँ अभी फ़िलहाल नाश्ते के लिए। तो ये लोग खा लेंगे, फिर इसके बाद हम आ, मतलब अपना काम करेंगे और जो घर में घरेलू काम होते हैं वो निपटाएँगे। और फिर इसके बाद जो है मैं क्या करूँगी, जो जैसे हमारे आ, मैं हमेशा मतलब हमारे यहाँ नहीं पूजा हर प्रकार की होती है, कोई खीर पूरी बना लेता है कोई, और देखो कोरा वगैरह तो बनता ही है जो हमारा गोदी में रखा जाता है, अठवाई और आस अठवाई कहते हैं हम लोग, तो वो और जो जिसको बनाना हो मैंने वही बताया है कि हर प्रकार का होता है, जैसे भी आपको सहूलियत हो कर लेते हैं हम लोग पूजा। अब बहुत ज़्यादा इमरजेंसी हो तो फिर पेड़े से ही पूज लेते हैं, नारियल पेड़ा ये सब हो जाता है, तो मैं बना लूँगी। तो आप लोगों को पता ही है कि करवा चौथ को क्या है कि रमा आती है यहाँ पे, तो कुछ चीज़ें वो बना के लाती है, कुछ मैं बना लेती हूँ, तो ऐसे करके बहुत सारा हो जाता है। वैसे अकेले में मुश्किल होता है। तो ये देखिए पोहा बन गया है और मैंने नमकीन भी ऊपर से डाल दी है, आलू भुजिया डाल दी है और ये लोग खा लेंगे। और फिर इसके बाद मैं बता रही हूँ, तो मैं पूजा का जो जैसे कि मैं कढ़ी चावल दाल, वो दाल नहीं बनाती हूँ, मैंने बनाई थी कढ़ी चावल सब्जी, तो वो मैं आ, मतलब कढ़ी चावल तो अभी इसी टाइम बना के रख दूँगी और सब्जी शाम टाइम बनाऊँगी और पूड़ियाँ भी शाम को ही सेकूँगी, तो जल्दी हो जाएगा। और रमा चावल के लड्डू और बड़ा ये सब रमा बना के लाएगी। हाँ, और मैंने खीर भी बनाई थी, तो बस वही हो रहा है। तो ये देखिए इसके बाद ये पोहा बन गया था। इसके बाद मैंने चावल बना लिए थे और चावल के बाद मैं अब ये खीर बना रही हूँ और खीर लगभग मेरी बन चुकी है, तो बस मैं जो ड्राई फ्रूट है वो डाल रही हूँ। वैसे तो मेरे यहाँ ड्राई फ्रूट वाली खाता नहीं है कोई, लेकिन पूजा के लिए है और तो अच्छा नहीं लगता है मतलब देखने में खीर, इसलिए मैंने डाल दिया था सब कुछ। और तो खीर तो मेरी खीर भी लगभग बन ही गई है। तो खाना जो है मेरा आ, शाम का आ, मैंने अभी ये टाइम जो है तीन दो या तीन तीन बजे का टाइम होगा। और इसके बाद देखिए ये सब बन गया था, तो सब्ज़ी नहीं बनी है अभी और सब्ज़ी बनाऊंगी मैं बाद में। और ये देखिए मैं सोचा चलो मैं नेल पेंट लगा लेती हूँ, और क्योंकि फिर बाद में जल्दी जल्दी होती है ना तो ये चीज़ें भूल जाते हैं हम लोग करना। तो बस ये देखिए खाना तो लगभग तैयार ही हो गया है, तो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर दूँ। चावल बन गए हैं और ये कढ़ी बन गई है और इसके बाद खीर भी बन गई है और अब मैं सब्ज़ी बना रही हूँ यहीं पे। तो ये सब तो पनीर की सब्ज़ी बना लूँगी और और कोई ऐसी सब्ज़ी होती भी नहीं है, हमेशा बस वही तो होता है, सब लोग मतलब तो कुछ वो हुआ तो बोले पनीर बना लो, छोले बना लो, ये सब बना लेते हैं हम लोग। तो ये देखिए पनीर ही बना रही थी मैं और ये शायद अब चार बजे का टाइम होगा तो चार बजे, चार पाँच बजे मैंने सब कंप्लीट करके रख दिया था। और इस बार क्या है कि आ, मुझे पूजा के कुछ देर पहले बहुत ही बहुत ही बुरी खबर मिली थी तो फिर इसके बाद मैंने पूजा का कोई वीडियो नहीं बनाया था और फिर कुछ भी शूट नहीं किया था। और पूजा भी नाम को ही की थी क्योंकि व्रत थे साल भर का वो है तो व्रत थे तो करनी ही होती है पूजा फिर। और व्रत तोड़ना भी ज़रूरी था तो बस कर ली थी। तो मैं आपको आगे बताऊँगी। तो ये वीडियो जो है फिर कुछ भी शूट नहीं हुआ था मेरा और मैंने किया भी नहीं था, मन भी नहीं करता है ये वीडियो वगैरह जो है, ये तो जैसे मन अच्छा है कहते हैं ना, और सब खुशियाँ सब चल रही हैं, सब कुछ है तो ये मन लगता है इन सब चीज़ों में, फिर ऐसे मन नहीं लगता है, ये कोई इतना ज़रूरी काम नहीं है। भाई जो ज़रूरी है, जैसे कि अब व्रत थे तो पूजा ज़रूरी थी तो वो कर ली थी, लेकिन फिर जैसे की थी वैसे मतलब ऐसे ही कर ली थी, बहुत ज़रूरी था पूजा करना। तो कर लिया था और इंसान का कोई ठिकाना नहीं होता है। मतलब ऐसा ये चीज़ जो हम लोगों को आज करवा चौथ को पता चली, वो बहुत ही दुखदाई थी। मतलब बहुत ही शॉकिंग थी, किसी को मतलब अंदाज़ा ही नहीं था कि ये सब हो जाएगा। और इसके बाद देखिए शाम हो चुकी है छः बज गए हैं शायद तो छः बजे मैं क्या करूँगी कि पूरियाँ भी सेंक के रख दूँगी क्योंकि धोबन चाची जो आती हैं ना हमारे यहाँ ऐसा होता है करवा चौथ को सुहाग देने के लिए धोबन चाची आती हैं तो उनको खाना देती हैं हम और कुछ जो भी देना हो, जैसे साड़ी वगैरह है या पैसे हैं, जो भी जिसको देना हो वो दे देते हैं। तो पूजा के तुरंत बाद आ जाती हैं वो तो फिर मतलब पूजा के तुरंत बाद पूरी सेंको और मतलब तो मैं पहले ही सेंक के रख दूँगी तो मैं वही पूड़ियाँ सेंक रही हूँ तो चाची के लिए सेंक दूँगी और ये भतीजियाँ जो आती हैं तो मैं उनको भी ए, मतलब थाली अभी जो पूजा के लिए लगाएँगे ना वो थाली मैं उसको कन्या को खिला देती हूँ तो उसके लिए भी सेंक दूँगी तो यही पूड़ियाँ मैं सेंक रही हूँ तो ये सेंक के रख दूँगी और फिर इसके बाद मुझे तैयार होना है। तो ज़्यादातर नेल पेंट वगैरह मैंने लगा ली थी चूड़ियाँ भी मैंने पहन ही ली थी। फिर सोचा कि रमा आने वाली है तो ये सब करके रख देते हैं फिर रमा आएगी तो वो पूजा की जो थाली आली होगी वो लगाएगी और तो बस जब तक मैं तैयार हो जाती और इतना ज़्यादा तो खैर मैं मतलब ऐसा नहीं है कि अब श्रृंगार तो करना ही पड़ता है जब हमारा सुहाग वाला व्रत होता है तो बस उतना ही करना है। और साड़ी वगैरह जो है, साड़ी मैंने शायद आप लोगों के साथ शेयर नहीं की थी इस बार और की तो थी, बहुत पहले कर दी थी मैंने जब उसका ब्लाउज़ कट किया था। तो अभी मैं थोड़ा सा दिखाऊँगी आपको, बस साड़ी ही पहन रही थी मैं, तब मुझे ऐसी खबर मिली तो फिर मैंने कोई सूट ही नहीं किया था, फ़ोन ही नहीं उठाया फिर और और ना ही मन लग रहा था। तो कुछ लोग जो होते हैं जैसे बहुत दिल के करीब होते हैं तो इस तरीके से हम लोग सोच भी नहीं सकते हैं, जैसे कोई ऐसा हो कि कोई बीमार हो पहले से या पता हो हम लोगों को कि वो बीमार है, हॉस्पिटल में है, ये है, वो है तो इतना ज़्यादा मतलब शौक नहीं लगता है क्योंकि हमें पता होता है कि मतलब बीमार है या कुछ हो गया। एकदम से जैसे कि पता चले ना तो फिर बहुत ज़्यादा वो होता है। तो वही हुआ हमारे साथ। तो बस मैं तैयार हो रही थी, इतने में फ़ोन आया। तो ये देखिए, अभी तक मुझे पता नहीं था, बस मैं चूड़ी ही पहन रही हूँ। तो फ़ोन आया आ, मेरी सबसे बड़ी जो बुआ हैं वो एक्सपायर हो गई थी, उनको हार्ट अटैक आया था। तो ये वो चूड़ियाँ हैं जो साड़ी की मेरी मैचिंग थी। और मैं वैसे इतना ज़्यादा वैसे कंगन वगैरह जो है वो मैंने नहीं लगाती हूँ, मुझे जितना सिंपल उतना ही अच्छा लगता है। तो सिंपल तरीके से देखिए आप, मैंने फिर भी वो इतनी कलरफुल लग रही थी देखने में, तो बस ऐसे ही लगा लिया था मैंने, कुछ भी नहीं लगाया था। और बस साड़ी भी ऐसी दोनों कलर की है। तो ये देखिए ये साड़ी है, तो साड़ी पूरी मतलब पल्लू बस इस कलर का है, रामा कलर का, बाकी साड़ी बैगनी है। और ये साड़ी मैंने आप लोगों के साथ शेयर भी की थी और बताया भी था कि जब मैंने इसको देखा तो ये मुझे पिंक लगी थी। और <laughs> फिर जब बाद में मुझे ये मतलब लगी, मतलब ये पर्पल दिखी, तो ये थाली लग गई है। और आज का वीडियो बस इतना ही है। अगर आप लोगों को पसंद आए तो।